नमस्कार, मैं ज्योत्सना स्वागत करती हूँ आप सभी को दोस्तों आपके अपने चैनल Bindaas Planting में। दोस्तों आज मैं फिर से हाजिर हूँ आपके लिए एक बहुत ही खूबसूरत और सुगंधित फ्लावरिंग प्लांट लेकर। दोस्तों ये है कामिनी का, जिसको MADHUKAMINI भी बोलते हैं दोस्तों, और इसमें छोटे-छोटे फ्लावर आते हैं और बहुत ही खुशबूदार होता है दोस्तों। और इसको आप इंडोर, अगर फ्लावर नहीं आ रहे हैं तो भी आप इंडोर रखिएगा तो बहुत ही खूबसूरत एक लुक देता है दोस्तों। और ये इंडोर मतलब थोड़ा लाइट इसको मिलता रहे खिड़की से नॉर्मल तो भी ये आराम से चलता है, लेकिन जब फ्लावर आता है उस समय आपको इसको थोड़ा सन चाहिए, इसको सनलाइट जिस बोलते हैं, जिसको हाफ डे का भी सनलाइट इसको मिलेगा तो बहुत अच्छा चलता है। और अगर बालकनी में आपका सुबह का मॉर्निंग का धूप आता है तो आप ज़रूर इसको ग्रो कीजिए, आपको कहीं बाहर निकालने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा और आराम से उसी जगह ये फ्लावरिंग भी करेगा और आपका बहुत अच्छा मतलब खुशबू भी फैलाएगा। तो ये देखिए दोस्तों, ये मेरा एक छोटे से पॉट में लगा हुआ था और कैसे ये रूट बाउंड कर गया है, पूरा ऊपर तक इस तरह आपको दिख रहा है कि रूट है। तो इसको मैं दूसरा पॉट में, कुछ बड़े पॉट में इसको रिपोर्ट करूँगी। तो इसी के बारे में मैं आज बात करूँगी दोस्तों, लेकिन उससे पहले मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगी हमारे वैसे दोस्तों को जो पहली बार हमारा वीडियो देख रहे हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए दोस्तों। तो चलिए रिपोर्ट शुरू करते हैं, निकालते हैं पहले इस छोटे से गमले को। देखिए कितना इसका रूट बाउंड होके गमला मेरा तोड़ भी दिया है। तो आज इसको रिपोर्टिंग करते हैं, पहले गमले से इसको निकालते हैं दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, मैंने ये पुराने पॉट से इस प्लांट को निकाल लिया है और अब मैं इसको रिपोर्ट करूँगी। इसके लिए मैंने सॉइल मीडिया लिया है दोस्तों, इसमें लिया है मैंने थर्टी परसेंट गार्डन सॉइल और थर्टी परसेंट आपका कोई भी कंस्ट्रक्शन में जो यूज़ होता है वो सैंड और थर्टी परसेंट कंपोस्ट। ये तीनों की मात्रा इक्वल मिला के और इसमें और आपको टेन परसेंट लेना है कोकोपीट या लीफ मोल्ड, जो भी आपके पास अवेलेबल है वो मिला सकते हैं। और साथ में दो चम्मच आपको नीम खली ज़रूर मिलाना है दोस्तों। और इस तरह मिला के आपको मिट्टी गमले में फिल करना है। और ये देखिए मेरा एक गमला है, इसमें मैंने छोटे-छोटे ईंट के टुकड़े डाल रखे हैं। और अब मैं इसमें थोड़ा सा ये मेरे सूखे पत्ते हैं, इसमें मैं डाल दूंगी ताकि ये ड्रेनेज होल बहुत अच्छा बना रहे। इसके लिए मेरे गार्डन से ही निकले हुए सूखे कुछ पत्ते हैं दोस्तों, और इस तरह मैं इसमें डाल देती हूँ। मैं हर एक गमले में कोशिश करती हूँ कि ये पड़े ताकि ये धीरे-धीरे डिकम्पोस्ट होके ये खाद का भी काम करेगा और आपका ड्रेनेज सिस्टम भी अच्छा रखेगा गमले का। और फिर इसमें इस तरह मिट्टी आप डाल के और आराम से आप लगाइए।
ये देखिए दोस्तों, मैंने गमले में हाफ़ मिट्टी भर दिया है। अब मैं इसमें ये इस प्लांट को डालूँगी और थोड़ा बहुत आपका जो रूट कट जाता है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों, कि इसमें काफ़ी सारा जड़ आ गया है। और छोटे गमले में हम लोग लगाते हैं तो बहुत ज़्यादा बड़ा ना हो प्लांट, इस वजह से भी हम लोग थोड़ा थोड़ा ट्रिम कर देते हैं रूट्स को। बट ये अभी उतना नहीं है कि हम, मैं ट्रिम कर सकूँ, लेकिन अगर हल्का फुल्का लगाते समय ये टूट जाता है तो कोई चिंता की बात नहीं है, आपका पौधा नहीं मरेगा, सर्वाइव करेगा आराम से। इसका चिंता छोड़ के इस तरह आप रिपोर्ट कर सकते हैं। देखिए जिस तरह इस तरह मेरा ये रूट्स कुछ टूट रहा है तो कोई बात नहीं है, मैं इसको तोड़ भी देती हूँ ताकि ये और नया रूट ये निकालेगा और अच्छा रहता है पौधे के लिए। और फिर इसको आप ऊपर से मिट्टी भर दीजिए। ये देखिए दोस्तों, मैंने इसे पूरा फिल कर लिया है प्लांट के चारों तरफ और जड़ों की तरफ से इस तरह आपको दबा देना है। और ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है दोस्तों, वाइट और ग्रीन का कॉम्बिनेशन। और इस तरह का पॉट आप बहुत ही आराम से अपने घरों में बना सकते हैं। इसको मैंने खुद ही बनाया है और आपको अगर देख सीखना है तो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इसका लिंक डाल दूंगी, आप वहां क्लिक करके देख सकते हैं। ये बहुत ही आसानी से और बहुत ही टिकाऊ पॉट आप बना सकते हैं अपने घरों में ही और अपने घरों को सजा सकते हैं दोस्तों। अब इसमें मैं पानी डाल देती हूँ। पानी की बात करें दोस्तों तो पानी इसको मॉइस्ट ऑयल चाहिए, क्योंकि ये फ्लावरिंग प्लांट है तो इसको मतलब पूरा ड्राई नहीं होने देना है, हल्का हल्का मॉइस्ट ही रखना है, बट इसको गीला पूरा नहीं चाहिए। और फर्टिलाइज़र की बात करें दोस्तों तो फर्टिलाइज़र आपको मंथ में एक बार ज़रूर इसमें एक मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट या काउडंग कंपोस्ट या जो आप होममेड कंपोस्ट है कुछ भी आप इसमें डाल दीजिए। और जब फ्लावरिंग का सीज़न होता है दोस्तों, जब देखिए कि आपके इसमें बर्ड्स नए नए आने लगे हैं तो उस समय बोन मिल ज़रूर एक चम्मच मिलाइए दोस्तों, और इससे बहुत अच्छा इसका फ्लावरिंग होता है और बहुत सुगंधित फ्लावर होता है दोस्तों। इसको मैंने पहले ही बताया आपको। और इस तरह आप पानी और धूप का ख्याल रखिए। ये धूप में चलता है बहुत अच्छे तरीके से, लेकिन गर्मी का धूप बर्दाश्त नहीं कर पाता है, तो आप इसको हाफ डे का धूप दीजिए। अगर ये ज़मीन में लगा हुआ है तब तो कोई दिक्कत की बात नहीं है दोस्तों, अच्छे से सर्वाइव करता है। लेकिन आप गमले में जब इस तरह ग्रो कर रहे हैं तो थोड़ा सा खास ख्याल रखना पड़ता है कि पूरे जब गर्मी आता है हॉट सीजन, उस समय आपको पूरे धूप में नहीं रखना है और आपको हाफ डे का धूप दीजिए, बहुत अच्छा से चलता है। और इस तरह आप ख्याल रखिएगा तो आपके घर ये सालों साल बना रहता है दोस्तों। और देखिए ये तो मेरे पौधे में कुछ इस तरह देखिए सीड भी बन रहे हैं, इसका सीड भी होता है और कटिंग से भी इसका बहुत अच्छे से ये पौधा लग जाता है। तो इस तरह आप अपने घरों में लगाइए, इस तरह सॉइल मीडिया बनाइए, बेस्ट POTTING MIX है दोस्तों और बहुत अच्छा आपका पौधा चलेगा। तो आज के लिए इतना ही जानकारी थी दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए प्लांट के साथ, कुछ नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक हमारे वीडियो को देखते रहिए और पसंद आई तो लाइक ज़रूर कीजिए दोस्तों। और हमारे वीडियो को पहली बार आप देख रहे हैं तो ज़रूर इसको चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए।
और हमारे वीडियो को देखते रहिए। तब तक के लिए नमस्कार।